के हमारे दोस्तों को सबको सलाम पेश करते हैं। और आज जो हम प्रेस की माध्यम से यहाँ बताना चाहते हैं कि ये कि जो कल डांगरी रजौरी में वाक़ा पेश आया, जहाँ हमारे एक ही कम्युनिटी के छः लोग, एक बच्चा, मासूम बच्चा समेत शहीद हुए, तो हम सबको बहुत दुख है उस वाक़े का। और कांग्रेस पार्टी की तरफ से भी हम उस वाक़े की कड़े लफ्ज़ों में मजम्मत करते हैं और सरकार को, प्रशासन को ये कहते हैं कि जो आपने हमें वादे दिए थे 2014 में कि हम Jammu Kashmir को टेररिज्म से मुक्त करेंगे, और जो पार्लियामेंट में आपने एक स्पीच दी थी कि हम Naya Kashmir देंगे जिसमें कोई हादसा नहीं होगा, कोई मिलिटेंट मिलिटेंसी का इंसिडेंट नहीं होगा, लेकिन अब नए Kashmir की बात छोड़ो, अब तो जम्मू तक के मिलिटेंसी की जो लहर है, टेररिज्म जो है, जम्मू भी पहुंच गया। आपने देखा कुछ दिन पहले सिदरा इंसिडेंट हुआ जहां तीन टेररिस्ट मारे गए, और अभी जो रजौरी डांगरी में वाक़ा पेश हुआ, ये मैं सीधे कहूंगा ये इंटेलिजेंस फेलियर है। और आप देखिए कि रात को हमारे लोगों की हत्या की जा रही है और मिलिटेंट भागने में कामयाब हो जाते हैं, और उसके बाद सुबह उसी जगह पे आईईडी ब्लास्ट होता है। क्या हमारे सिक्योरिटी एजेंसीज इतनी लापरवाह हो गई है, हमारी एडमिनिस्ट्रेशन इतनी लापरवाह हो गई है कि जहां पे इंसिडेंट हुआ है क्या वहां पे सर्च नहीं हो सकता था, वहां पे बम स्क्वाड नहीं भेजा जा सकता था ताकि मजीद जाने ना ज़ाया हो जाए, मजीद लोग जख्मी ना हो जाए? तो ये सीधे सीधे जो है इंटेलिजेंस फेलियर है। तो मैं ये कहना चाहता हूं, ये एक अवामी मसला है, सबका इशू है, इंसानियत का मामला है। दुख होता है कि जब हमारे ही स्टेट में ऐसे हादसे होते हैं, कभी Kashmir में माइनॉरिटीज की किलिंग होती है, पंडित्स की किलिंग होती है, और आज रजौरी में ऐसा सानिया पेश हुआ। तो मैं ये कहूँगा कि होम मिनिस्ट्री को देखना चाहिए कि वो किस तरीके से स्टेट को चला रहे हैं। क्या ये पार्लियामेंट में ही दावे करने हैं कि हमने बड़े हालात सुधारे? जब आपने 370 हटाया था, जब आपने स्टेट को यूटी बनाया था, आपने पार्लियामेंट के अंदर कहा था कि अब जी नया Jammu Kashmir बनेगा, जो Naya Kashmir मिलिटेंसी से मुक्त होगा। लेकिन मुझे नहीं समझ आता है कि हमारी स्टेट में ऐसे ऐसे हादसे हो रहे हैं कि जिससे रोज मरोज जो है इंसानी जानों का खतरा भी बढ़ रहा है, लोग परेशान भी हो रहे हैं। माइनॉरिटीज़ के लोग जो पंद्रह पंद्रह साल से Kashmir में ड्यूटी दे रहे थे, आज वो सड़कों पे खज्जल है। क्यों? कि उनकी इनसिक्योरिटी है। तो मैं ये आज कड़े लफ्ज़ों में इस चीज़ की निंदा करता हूँ जो हुआ। और दूसरा, हमारे लोग जब हम इंसानियत के लिहाज से, हमारे लीडरशिप Raman Bhalla साहब और पूरी टीम, शबीर खान साहब, रविंदर शर्मा जी, सारे जब वहां जाते हैं इंसानियती तर्ज से, कोई पॉलिटिक्स नहीं थी उसमें, हम जब जाते हैं तो हमारे लोगों को रोका जाता है। और भाजपा के लोग, हम तो हमेशा कहते हैं, बीजेपी की सरकार यहां पे एलजी की, जब बताएंगे कि जब जनाब एलजी के पास ये इशू सॉल्व करो, तब बोलते हैं नहीं जी ये गवर्नर रूल है, हमारी सरकार नहीं है। लेकिन वहां बीजेपी के लोगों को अलाउ किया गया, उनसे स्पीचें कराई गई अपने सामने, उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंसें करवाई गई, लेकिन हमारे लोगों को किलोमीटर दूर जो है रोका गया और वहां जाने नहीं दिया। तो मैं सरकार से पूछना चाहता हूं, ये जो सौतेली मां का सलूक आप कर रहे हैं, हम तो किसी सियासत के लिए वहां नहीं गए थे, हमारे लोग वहां हमदर्दी के नाते, इंसानियत के नाते, जो जानें ज़ाया हो गई थी उनके घर पे ताज़ियत करने के लिए गए थे, वहां कोई सियासत करने नहीं गए थे। इन चीज़ों पे अगर आप देखेंगे हमेशा बीजेपी वालों ने सियासत की है, कांग्रेस वालों ने कभी इन चीज़ों पे सियासत की ही नहीं है। हमारी सियासत इन चीज़ों पे नहीं होती है कभी। तो मैं ये कहूँगा, या तो होम मिनिस्ट्री को रिज़ाइन करना चाहिए या तो स्टेट के हालात सुधारने चाहिए। स्टेट के हालात सुधारने बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारी स्टेट ही वो स्टेट है जहां हमेशा जो है वारदात होते रहते हैं। तो मैं दूसरा, सिविल सोसाइटी जो है सबको इकट्ठा हो जाना चाहिए इन इश्यूज़ पे, और ख़ासकर गवर्नर साहब को मैं ये कहना चाहूँगा, उनको इमीडिएटली ऑल पार्टीज मीटिंग लेनी चाहिए ताकि सब पार्टी अपना अपना सजेशन दे और एक लाहे अमल जो है इन चीज़ों के लिए तैयार किया जाए ताकि ऐसे हादसात आइंदा आने वाले वक्त में रोके जाएं।
टेक वन अब आपके WhatsApp पर। WhatsApp करिए हाय nine seven two eight two five three six six three पर।